तो आज की इस वीडियो में मैं एक प्रीवियस ईयर जेस्ट का जेस्ट में आया हुआ क्वेश्चन है, वो लेने वाला हूँ और ये इसको सॉल्व करके बताऊँगा ये कैसे सॉल्व होगा। सबसे पहले हमारे पे क्वेश्चन है, हमको एक मैट्रिक्स दिया हुआ है एम जो है हमारे पे टू वन वन टू इसको हमने, इसका हमने मैट्रिक्स निकालना है cos pi m by six matrix निकालना है। हमें हमारे पास चार ऑप्शन दे रखे हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैं बताता हूँ, हमारे पे मैट्रिक्स है हमारे पे एम कोई मैट्रिक्स है हमारे पे एम जो हमें दे रखा है, क्या था मैट्रिक्स? हाँ टू वन वन टू। सबसे पहले आइगन वैल्यूज निकाल लेंगे। सब ट्रेस क्या होगा इसका, lambda one plus lambda two, lambda one plus lambda two four, और डिटर्मिनेंट कितना हो जाएगा इसका, lambda one lambda two, determinant आ जाएगा हमारे पे टू टू या four, four minus one three, ठीक है। तो फिर ये लैम्डा वन और लैम्डा टू की वैल्यू, लैम्डा वन आ गया हमारे पे वन और लैम्डा टू आ गया हमारे पे थ्री, ठीक है। अब हम इसका निकाल लेंगे, अब हम इसके आइगन वेक्टर्स निकाल लेंगे। सबसे पहले आएगा हमारे पे फॉर लैम्डा वन के लिए निकाल लेते हैं eigen vector for lambda is equal to one, ये हो जाएगा हमारे पे A minus lambda time I into x is equal to zero, ये आ जाएगा मेरे पास two minus lambda one one two minus lambda, ठीक है। उसके बाद आएगा हमारे पे, एक बार फिर से लिख लेता हूँ मैं, क्या आ गया था हमारे पे, two minus lambda one one और टू माइनस लैम्डा, यही था। एक बार चेक कर लेता हूँ, टू माइनस लैम्डा, ठीक है। उसके बाद हम हमें क्या करना है, यहाँ पे for lambda is equal to one के लिए निकाल रहे हैं, यहाँ पे लैम्डा की जगह वन रखना है, हमारे पे क्या आ जाएगा वन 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 वन, तो यहाँ पे था हमारे पे x y is equal to zero, ये था हमारे पे x y is equal to zero. हमारे पे दो इक्वेशन आ जाएंगी, x plus y is equal to zero और x plus y is equal to zero, जो हमारे पे आइगन वेक्टर आ जाएंगे, ये आ जाएगा x is equal to minus y, जो आइगन वेक्टर आएंगे हमारे पे एक्स वन, अगर मैं आइगन वेक्टर ले लूँ, ये आ जाएगा मेरे पे x one y minus one, पहला आइगन वेक्टर आ गया। अब दूसरे में चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, हमारे पे क्या आता है two minus lambda one one two minus lambda, ठीक है, ये था। अब हम निकाल रहे हैं लैम्डा माइनस थ्री के लिए, lambda is equal to three के लिए, एक्स और y is equal to zero, ये थ्री के ये कितना आ जाएगा minus one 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 minus one, multiply करेंगे एक्स और y is equal to zero, ये आ जाएगा माइनस का एक्स प्लस का y is equal to zero, x minus y is equal to zero, ये अगर सॉल्व करेंगे इन दोनों को, ये आ जाएगा x is equal to y, ठीक है, आइगन वेक्टर आ जाएंगे हमारे पे एक्स टू वन वन, ठीक है। उसके बाद दो आइगन वेक्टर आ गए मेरे पास, एक्स वन आ गया था मेरे पास, एक्स वन कितना आया था, एक्स वन आया था वन और minus one, one minus one, और एक्स टू आया था वन और वन। अब हम निकलेंगे, अब हम इसका लिख लेंगे modal, modal of a matrix. Modal of a matrix क्या होता है, मोडाल ऑफ अ मैट्रिक्स होता है जो हमारे पे आइगन वेक्टर आते हैं, इसको मैंने पी से डोनेट कर दिया, आइगन वेक्टर आते हैं उन्हीं को हम लिख देते हैं वन वन। ये आ गया मोडाल ऑफ अ मैट्रिक्स। अब इसका पी इनवर्स निकाल लेंगे, डिटर्मिनेंट कितना आएगा इसका, वन टू आ जाएगा, वन अपॉन में टू, ठीक है, और इसका पी इनवर्स आ जाएगा, ये आ जाएगा P inverse one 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 minus one, ये आ गया पी इनवर्स, ठीक है। हमने पी निकाल लिया, एक पी इनवर्स आ गया। अब हम, अब हम इसको डायगोनल मैट्रिक्स निकालेंगे। अब इसका हम, अब डायगोनल मैट्रिक्स की डेफिनेशन क्या होती है, D is equal to P inverse A P, ठीक है। यहाँ पे हम D is equal to P inverse कितना आया था मेरे पे, वन अपॉन में टू, वन अपॉन में two, one minus one, one one, और ए कितना था मेरे पे, टू वन वन टू, ठीक है। और पी क्या, पी कितना आया मेरे पास, पी था मेरे पास वन माइनस वन वन और वन, ठीक है। अगर जब हम इसका डायगोनल मैट्रिक्स निकालेंगे, डायगोनल मैट्रिक्स आएगा हमारे पे इसका सॉल्व करके वन अपॉन में टू, ठीक है, ये आ जाएगा हमारे पास। ये निकालेंगे, अगर इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, मैंने पहले ही मल्टीप्लाई करके रखा हुआ है, ये आ गया हमारे पे वन और थ्री, ठीक है। आप इसको चेक भी कर सकते हैं। अगर इसका हम ट्रेस ले रहे हैं, ट्रेस हमारे पे कितना आ रहा है, ट्रेस फोर, और डिटर्मिनेंट कितना आएगा इसका, डिटर्मिनेंट कितना आएगा थ्री, सेम है हमारे पे जो ओरिजिनल मैट्रिक्स था इसका, ठीक है। अब हमारे पे एक प्रॉपर्टी होती है डायगोनल मैट्रिक्स की, आज हमें चाहिए क्या, cos pi by six time M, ठीक है, ये एम है, एम है ये, ठीक है, cos pi by six time M. अब हम क्या करेंगे, नए पेज में बताता हूँ आपको। Pi by six D is equal to P inverse pi by six A P inverse, ठीक है, नहीं पी है ये, ये पी है, ठीक है, पी इनवर्स ए पी, ठीक है, ये आ जाएगा पाई इनवर्स ए पी, यहाँ पे लगा देंगे कॉस, तो कॉस इसके साथ भी आ जाएगा, ठीक है, एम है ये, ठीक है, ये आ जाएगा कॉस, कॉस इसके साथ भी आ गया। डायगोनल, डायगोनल मैट्रिक्स क्या था मेरे पास, डायगोनल मैट्रिक्स था, हम्म, ये आ जाएगा कॉस, यहाँ वन था, one into pi by six, zero zero zero, नहीं यहाँ, यहाँ ज़ीरो नहीं आएगा, यहाँ आ जाएगा मेरे पास, ये आ जाएगा मेरे पास कॉस, ये कितना आया था three, three into pi by six, ठीक है, ये आ गया। और यहाँ पे है मेरे पे पी इनवर्स कॉस ये pi by six time M time P, ठीक है। कॉस पाई बाई सिक्स कितना होता है, रूट थ्री अपॉन में two, cos thirty root three upon में टू, जीरो जीरो, ये आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा टू कॉस नाइन्टी जीरो, ठीक है, ये आ गया मेरे पास, ये आ गया P inverse cos pi by six time M P, ठीक है। यहाँ से मैं नेक्स्ट पेज बताता हूँ आपको। यहाँ से मैं वन अपॉन में टू कॉमन ले लूँगा, ठीक है। ये आ जाएगा root three zero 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 is equal to P inverse cos pi by six time M P, ठीक है। एक हमारे पे डायगोनलाइजेशन जब हमने करा था तब हमारे पे वन बाई टू भी था इसके साथ, जितना मेरे को याद है। तो यहाँ मैं वन बाई टू लगाना पहले भूल गया था, पीछे भी लगाया था वन बाई टू। यहाँ बताया था आपको कहाँ था, ये रहा डायगोनल मैट्रिक्स हमने निकाला था ना, वन बाई टू था, ठीक है। ये आ जाएगा मेरे पास वन बाई टू लगा दिया, ये आ गया मेरे पास वन अपॉन में four time three root three zero zero zero, ठीक है, is equal to P inverse cos of pi by six time M P inverse, P है, पी, पी है ये, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हमारे पे एक प्रॉपर्टी होती है कि P P inverse is equal to I, ठीक है। हम यहाँ पे भी पी मल्टीप्लाई करेंगे, पी का हम यहाँ से भी मल्टीप्लाई करेंगे, एक पी को, एक पी यहाँ भी मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। ये आ जाएगा हमारे पे वन बाय फोर हम बाहर ले लेते हैं, ये आ जाएगा P root three zero zero zero, ठीक है। ये आ जाएगा मेरे पास पी पी इनवर्स आई, ये हमारे पे आई बन जाएगा, ये आ जाएगा cos pi by six time M P inverse, ठीक है। अब हम यहाँ पे भी एक पी मल्टीप्लाई कर देंगे, ये क्या था, यहाँ पे ये पी इनवर्स है, ठीक है। ये पी, यहाँ पे भी एक पी मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पे भी पी लगा देंगे, ये भी हो जाएगा हमारे पे आई, जो हमारे पे फाइनली हमारे पे क्या बचेगा फिर वन अपॉन में four time P inverse root three zero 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 है, ठीक है, और पी, और पी की वैल्यू हमें पता है, पी और पी इनवर्स की हमें वैल्यू पता है, ये पूरा मल्टीप्लाई में है, इज इक्वल टू कॉस, ये आ गया हमारे पे pi by six time M. जब हम इसको सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारे पे आ जाएगा वन अपॉन में फोर टाइम, ये आ जाएगा हमारे पे वन अपॉन में four time one root three minus root three minus root three plus root three. यहाँ से हम रूट थ्री कॉमन ले लेंगे, ये आ जाएगा रूट थ्री अपॉन में four time one minus one minus one और वन, जो है हमारे पे ऑप्शन, ये है हमारे पे ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन है, बी। तो इसका सोल्यूशन हो गया बी, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर और भी मैं इस चैनल में रेगुलर वीडियो डालता रहूँगा, अगर आपको नोटिफिकेशन।